हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज वीडियो बना रही हूँ बारिश से निराश होते हुए। मैंने बारिश में सारे प्लांट्स अपने ना बाहर रख दिए थे। ये देखिए मॉर्निंग ग्लोरी के फ्लावर्स दिखाती हूँ आपको। अब ये बंद होना शुरू हो गए। ये बंद होना शुरू हो गए हैं। सुबह ये खिले हुए थे, देखिए। तो अब बारिश से तो बहुत निराश हो गए। हमारे यहाँ बारिश बिल्कुल बहुत कम पड़ी है। मैंने सारे पौधे जो है ना आपको दिखाया था उस दिन बाहर निकाल के रखे थे। अब इनको सबको देखो सूख गए हैं, उल्टा वापस रख रही हूँ। ये देखिए कितना बुरी तरह क्रेन प्लांट बर्न हो गया। बारिश तो आई नहीं। और ये देखिए सुदर्शन भी कितने बर्न हो गए हैं, देखिए पत्ते इसके। तो अब मेरे को बहुत डिसअपॉइंटमेंट ही हुआ है इस बार बारिश से। क्या करें। और जो छाया के पौधे थे इनको बाहर और रख दिया। तो अब मैं इनको दोबारा से, ये देखिए आज छुट्टी का दिन है, हमारा यही काम है, आज इसको दोबारा रखवा रही हूँ इनको। मतलब मैं भी रख रही हूँ, पर उठाने का काम तो हस्बैंड ही करते हैं मेरे, और वीडियो भी मुझे बनानी है फिर। वैसे गमले वमले तो यही रखते हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों को शौक़ हो ना गार्डनिंग का तो अच्छा रहता है। अब देखिए ये सब बेतरतीब पड़े हैं क्योंकि मैंने बाहर निकाल दिए थे। अब इनको अरेंज करना एक और काम हो गया है और कोई फ़ायदा नहीं निकला इस बार बारिश का। बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हो गया मेरे को। तो मतलब मैं उदास हूँ कि बारिश नहीं हुई है। देखिए कैसे इनको सबको उल्टा बेचारों को बाहर निकाल के ना धूप में जला दिया मैंने। मेरा तो इंटेंशन अच्छा था कि नहा लेंगे बारिश में, और ये बेचारे जल गए। और रोज़ ऐसा लगता है आज होगी बारिश, आज होगी बारिश, लेकिन बारिश अब होगी नहीं। अब मुझे गुस्सा आ गया है। और अब मैं ये देखिए मैंने क्रोटन की कटिंग्स निकालनी थी, इसकी अच्छी सी प्रूनिंग कर ली थी। अब इसमें नई पत्तियाँ आने शुरू हो गई हैं, पेट्रा क्रोटन। अब इनको सबको ना वापस से स्टैंड्स पे रखेंगे। तो ये देखिए <laughs> मेरे हस्बैंड हंसते हैं मुझे कि हम तो अपने घर के बाहर ना माली हाउस लिख लेते हैं। हम लोग तो माली का काम, कोई भी माली वर्क चाहिए तो आप हमें बताइए <laughs> क्योंकि हम इतने गार्डनिंग कर करके परफेक्ट हो गए हैं। ये देखिए कितना बड़ा हो गया है ये सिंगोनियम। कई बार ना मैं आजकल हमारे यहाँ जो गाड़ी को साफ़ करने के लिए बच्चा आता है एक, उससे भी करवा लेते हैं हम, लेकिन ये फिर अब रोज़ रोज़ उसको बुलाना भी, कई बार स्कूल खुल गए हैं ना, छुट्टी भी नहीं मिलती बच्चों को। ये ना सोलह सोलह इंची के गमले हैं और मॉस स्टिक पे देखिए मैंने ये चढ़ाया हुआ है, सिंगोनियम है, एरोहेड प्लांट जिसे कहते हैं। सबका हाल देखिए, बेचारे ना मेरे को बदुआ ही दे रहे होंगे कि इतनी गर्मी में हमें सड़ा दिया।
अब इनको इनकी जगह पे रखे जा रहे हैं हम लोग, ताकि क्रिएट हो जगह। एकदम ऐसे जंगल जैसे हो गया था गार्डन। अब क्या है, इनको रखूँगी ना तो ग्रोथ तो हुई है इनमें, इनकी पुरानी सड़ी हुई पत्तियाँ मतलब बर्न हुई हुई, इनको हटाऊँगी और ग्रूमिंग करूँगी अब मैं इनकी गार्डन की ग्रूमिंग करूँगी अब। और फिर आपको पता ही है कि अब खाद दूँगी मैं इस मौसम में। सब पौधों का उल्टा बुरा हाल हो गया। अब ये देखिए, अब इनकी ना सबकी कटिंग करूँगी। ये बहुत ज़्यादा ऐसे ख़राब और डल हो रहे हैं, इनकी सबकी कटिंग करूँगी। उस पर भी आपको दिखाऊँगी क्लीनिंग कैसे करती हूँ मैं गार्डन में। देखिए कैसी हालत हुई है। अब खाद देने का भी टाइम आ गया है इनमें। अब देखिए ये तो सारी पत्तियाँ वत्तियाँ हमने इसकी खूब सारी हटा दी हैं। अभी और ग्रूमिंग करूँगी इनकी, शायद कल करूँ या किसी दिन उस पर एक बार और वीडियो अच्छी तरह से डालूँगी। और अभी भी पूरी तरह से अरेंज नहीं हुआ है ये वाला हट वाला जो है, कोई पौधा कहीं रखा हुआ है, कोई कहीं है। अभी ये अच्छी तरह से अरेंजमेंट नहीं हुआ है, इनकम्प्लीट चल रहा है। लेकिन अब दो बज गए हैं तो बस अब इतना ही करने के बाद अब हम जो है काम को रोक देते हैं। अब लंच भी करना है हमें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का हमारा ये गार्डनिंग वर्क्स अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.